मैं Mohan Rakesh हूं। Kahani Kyon Likhta Hoon? क्यों? इस प्रश्न का उत्तर देना कठिन है। जीवन में हम कोई भी काम क्यों करते हैं? हंसते क्यों हैं? रोते क्यों हैं? प्रसन्न, चिंतित या व्याकुल क्यों होते हैं? इसका एकमात्र उत्तर यही है कि ऐसा होना स्वाभाविक है। जीवन की हर परिस्थिति की हम पर कोई ना कोई प्रतिक्रिया होती है। हम कितना भी चाहें उस प्रतिक्रिया से बच नहीं सकते। हवा चलती है तो वृक्ष के पत्ते अवश्य हिलते हैं। यह पूछने से कि भाई इस तरह क्यों हिलते हो, वे क्या उत्तर देंगे? यही कि हम बने ऐसे कि हवा का स्पर्श हमें चंचल कर देता है। हम में से हर व्यक्ति प्रतिदिन का जीवन जीता हुआ बहुत कुछ महसूस करता है, बहुत कुछ सोचता है, परंतु हर व्यक्ति की महसूस करने और सोचने की प्रक्रिया अपनी अपनी होती है और इसलिए परिणाम भी अलग अलग होता है। कोई केवल घुटकर रह जाता है, कोई हंस रोकर बात टाल देता है, कोई परिस्थितियों से जूझने के लिए क्षेत्र में उतर जाता है और कोई उनके संबंध में लिखकर संतुष्ट हो लेता है। मुझे जीवन के संबंध में अपनी प्रतिक्रियाओं को लिखकर व्यक्त करना स्वाभाविक लगता है, इसलिए मैं लिखता हूं। Kahani Kyon Likhta Hoon, इसका उत्तर देने के लिए अपने आज तक के जीवन के कुछ टुकड़े इकट्ठे करना आवश्यक होगा। जब हम पांचवी या छठी जमात में पढ़ते थे तो बाजार से सखी लुटेरा और बहराम डाकू जैसे उपन्यास घर वालों से चोरी से किराए पर लाकर पढ़ा करते थे। उन दिनों हमें भी अपने पैरों के नीचे की सारी जमीन सुरंगों और तहखानों से भरी प्रतीत होती थी और हम उन तहखानों के रहस्य उद्घाटन की बातें सोचा करते थे। हम दो साथी थे। बाजार में बहराम डाकू की जिंदगी के जितने उपन्यास मिल सकते थे वे सब पढ़ चुकने पर हम दोनों इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि उससे आगे की उसकी जिंदगी का वृत्तांत लिपिबद्ध करने का दायित्व अब हम पर ही है और हम दोनों ने मिलकर इस काम को कर डालने का निश्चय किया। पहली किस्त लिखकर मैंने अपने उस मित्र को दे दी कि वह दूसरी किस्त लिखे, मगर उसका भविष्य उसे एक साबुन के कारखाने की तरफ ले जा रहा था, इसलिए वह दूसरी किस्त कभी नहीं लिखी गई। इस बात पर उससे लड़ाई हो गई और बहराम डाकू सदा के लिए तहखाने में बंद हो गया।
कॉलेज के दिनों में मुझे कविता लिखने का शौक पैदा हुआ। एक तो इसलिए कि कविता ही एक ऐसी चीज़ है जो सुनाई जा सकती है और उन दिनों सुनाना हमारे लिए लिखने से अधिक महत्वपूर्ण था, और दूसरे इसलिए कि हमें विश्वास था कि साहित्य का सबसे महत्वपूर्ण अंग कविता ही है। यह विश्वास मैं समझता हूं कि हिंदी के बहुत से आलोचकों को अभी तक बना हुआ है, जो साहित्य की चर्चा करते समय वाल्मीकि से आरंभ करते हैं और नई प्रयोगशील कविता पर आकर दम तोड़ देते हैं। उन दिनों की मेरी कविताएं या तो उस समय की प्रचलित शैली का अनुकरण मात्र थीं या व्यंगात्मक, परंतु शीघ्र ही मुझे महसूस होने लगा कि मैं जब ईमानदारी से लिखता हूं तो कविता कविता नहीं रहती, उसमें बहुत अंश तक प्रकथन और विवरण आ जाता है। परिणामतः यूनिवर्सिटी के जीवन में मैंने कहानी लिखना आरंभ किया। उसके बाद ज्यों-ज्यों जीवन और जीवन को प्रभावित करने वाली परिस्थितियों से अधिक गहरा परिचय हुआ, मैंने यह पाया कि अपने और दूसरों के जीवन के जो सूक्ष्म द्वंद्व और अंतर्द्वंद्व मेरे सामने आते हैं, वे सब बातें जो मुझे दुखी, प्रसन्न या उदास छोड़ जाती हैं, उन्हें मैं कहानी के माध्यम से अधिक सफलतापूर्वक व्यक्त कर पाता हूँ। यूँ तो पिछले दस वर्ष में मैंने कहानी के अतिरिक्त नाटक और निबंध भी लिखे हैं, परंतु किसी भी परिस्थिति को ठीक से पकड़ पाने या अभिव्यक्त कर पाने का जो संतोष मुझे कहानी लिखकर मिलता है, वह दूसरी रचनाओं में नहीं मिलता। यद्यपि कहानी की कलात्मक सीमाएं अपना अंकुश लगाए रखती हैं, क्योंकि कहानी ही एक ऐसी चीज है जिसके बिखर जाने की बहुत संभावना रहती है और कई बार व्यक्ति स्वयं भी नहीं पहचान पाता कि वह जो लिख रहा है वह केवल एक स्केच या रिपोर्ताज ही तो नहीं। फिर भी कहानी लिखने में मैंने यह सुविधा पाई है कि जीवन के किसी भी टुकड़े, किसी भी मूड, किसी भी चरित्र या किसी भी घटना को कहानी के अंतर्गत ईमानदारी से उतारा जा सकता है। कहानी छोटी भी लिखी जा सकती है और बड़ी भी, मगर बात उस नुक्ते को पकड़ने की है, जीवन के उस व्यंग, संवेद, विरोध या अंतर्विरोध को शब्दों में उतारने की है जो कई बार अपनी सूक्ष्मता के कारण पकड़ में नहीं आता। बात वही साधारण होती है, वही जीवन हम सब जीते हैं, लगभग एक सी परिस्थितियों से हम सभी को गुजरना पड़ता है। कोई भी अच्छी कहानी हम पढ़ें, जीवन का वह खंड सत्य हमारे लिए अपरिचित नहीं होता। उस सत्य को कैसे उठाना है, कितनी बात कहनी है और किन सार्थक शब्दों में कहनी है, यह जानना ही संभवतः कहानी कहने की कला है।
हम जानते हैं कि अपरिचित और असाधारण जीवन को चित्रित करने वाली रचनाएं उतनी लोकप्रिय नहीं होती जितनी साधारण रोजमर्रा के जीवन को चित्रित करने वाली रचनाएं। मैं साधारण जीवन जीता हूं और हर दृष्टि से एक बहुत साधारण व्यक्ति हूं, इसलिए भी कहानी लिखना, अपनी इस साधारणता के वातावरण को कहानी में ढालना मुझे बहुत स्वाभाविक लगता है। कुछ ही दिनों की बात है, लखनऊ में मेरे एक मित्र जो एक सुपरिचित कहानीकार हैं, मुझसे कह रहे थे कि बम्बई में रहते हुए वे जब भी दादर के लंबे पुल पर से गुजरे हैं तो उनका मन हुआ कि उस पुल के जीवन के एक क्षण को किसी कहानी में कैप्चर करें, मगर यह चीज़ अभी तक उनसे बन नहीं पाई। बहुत साधारण सी बात है, लेकिन यह दो बातों पर प्रकाश डालती है। पहली बात तो यह कि कहानी लिखने वाले को रास्ता चलते कहीं भी कहानी मिल सकती है। कोई भी साधारण पदार्थ कहानी के नायक के रूप में अपने को उसके सामने प्रस्तुत कर सकता है। और दूसरी बात यह कि उस साधारण पदार्थ की कहानी लिख देना लेखक के लिए उतनी आसान और साधारण बात नहीं होती। साहित्यिक आलोचक तो उसकी प्रताड़ना बाद में करेंगे, सबसे पहले उसे डांट बताने वाला और उसकी दिनों की मेहनत पर सिर हिला देने वाला एक आलोचक उसके अपने अंदर ही रहता है। साहित्यिक आलोचक तो यही जानता है कि उसने क्या और कितना लिखा है, परंतु वह अंदर का आलोचक यह भी जानता है कि वह क्या लिखना चाहता था और नहीं लिख पाया। उससे वह न कुछ छिपा सकता है और न ही किसी तरह की व्याख्या से उसे संतुष्ट कर सकता है। मेरे मन में प्रायः कहानी लिखने के बाद यह संतोष उत्पन्न होता है कि वह बात नहीं बनी जो मैं चाहता था, कहीं कुछ कम है या और का और हो गया। कई बार दो दो तीन तीन दफा लिखकर भी संतोष नहीं होता। इस तरह अपने मस्तिष्क से सदा बैर चलता है। जो कुछ बाहर दिखाई देता या जो कुछ महसूस होता है उसके चित्र या प्रभाव मस्तिष्क आसानी से अपने में समेट लेता है, परंतु शब्द जब उन्हें व्यक्त करने लगते हैं तो दोष निकालने का बीड़ा उठा लेता है। कहानी लिख चुकने पर जब मुझे महसूस होता है कि बात नहीं बनी तो झुंझलाकर लिखे हुए कागजों को तो फाड़ ही देता हूं, साथ चाहता हूं कि दोष ढूंढने में दक्ष अपने इस मस्तिष्क को भी कुछ सजा दूं।
मगर मैंने पाया है कि हर नष्ट की हुई रचना मुझे और परिमार्जित करती है। हर असफल प्रयत्न कहीं से मुझे संवार देता है। कभी कभी मन कहता है कि ये सारा झंझट क्यों मोल लेते हो, इस तरह अपने से ही जूझते जाने में क्या रखा है। मगर दूसरे ही क्षण मैं ये पाता हूं कि मेरी ये झुंझलाहट भी एक कहानी का विषय है। कहानी न कह पाने की असमर्थता पर भी एक सुंदर कहानी लिखी जा सकती है। और इसी तरह यह क्रम चलता रहा है और चल रहा है। मैंने बहुत से लोगों से सुना है कि सारे जीवन और साहित्य में कुछ थोड़ी सी ही तो कहानियां हैं जिन्हें हर लेखक बार बार लिखता है। वही प्रेम, वही ममता, वही ईर्ष्या, वही राग द्वेष, सब कुछ आदिम काल से आज तक वही है। थोड़ी सी हेर फेर के साथ हर कहानी किसी न किसी पहले की कहानी की पुनरावृत्ति होती है। मगर मुझे स्थिति आज तक इससे सर्वथा विपरीत प्रतीत हुई है। मुझे सदा यही लगा है कि जीवन ने मुझे इतनी कहानियों की पूंजी दी है कि सारा जीवन लिखता रहूं तो भी वे सब कहानियां नहीं लिखी जाएंगी। केवल समय के अभाव के कारण ही नहीं, बल्कि इसलिए भी कि बहुत सी कहानियां हैं जो हजार चाहने पर भी नहीं बन पाती या वैसी नहीं बनती जैसी लिखते समय कल्पना होती है। इसलिए यह अपने जीवन से जीवन भर की होड़ है। इस होड़ में मैं हारना नहीं चाहता। जब कहानी नहीं भी लिखता तो सोचता अवश्य हूं कि यह या वह कहानी अभी लिखनी रहती है। बन पड़ता है तो लिख डालता हूं और नहीं बन पड़ता तो यह विश्वास किए जाता हूं कि कभी ना कभी अवश्य लिखूंगा, कभी ना कभी अवश्य लिखूंगा।